नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल Niraj Tech Show में। आज अनबॉक्स रिव्यू और डेमो वाटरप्रूफिंग टेस्ट करेंगे newly launch Bluetooth calling smart watch Pebble Cosmos Engage का, जो look wise Apple Watch Ultra की तरह है। बॉक्स पर इसके महत्वपूर्ण फीचर, फंक्शंस और इससे संबंधित डिटेल्स दी गई है, जैसे 1.95 इंच का IPS display with wireless charging, 600 nits brightness, AOD, Bluetooth calling, heart rate, SpO2 monitoring, voice assistant, sports, alarm, notification, sleep monitoring, metal alloy body और भी कई फीचर्स दी गई है, जिन सबों को आगे विस्तार से चर्चा करेंगे तथा टेस्ट करेंगे ताकि इसके परफॉर्मेंस की सही जानकारी मिल पाए। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह के वीडियो हम लाते रहते हैं। बॉक्स को ओपन करने पर स्मार्ट वॉच भी सिलिकॉन स्ट्रैप देखने को मिल जाएगा, वायरलेस चार्जर इसमें मिल जाएगा, स्क्रीन प्रोटेक्टर किट मिल जाएगा, welcome note with one year replacement guarantee. सही सुना बॉस आपने, यहाँ पर वन ईयर वारंटी के जगह गारंटी देता है अपने स्मार्ट वॉच पे पेबल कंपनी, जो अन्य किसी ब्रांड में देखने को नहीं मिलता है। तो इसके लिए आपको ऑनलाइन रजिस्टर करना होगा और जैसा कि आप जानते हैं वारंटी और गारंटी में काफ़ी फ़र्क होता है। बिल्ड और डिजाइन की बात करें तो company perfect ultra clone look, quality और डिजाइन देने में कोई कटौती नहीं की है। जैसे वॉच को आईएमएल द्वारा एडवांस कोटिंग की गई है और एलॉय मेटलिक केसिंग दी गई है, जो स्मार्ट वॉच को रगड़ तथा शॉक रेजिस्टेंस बनाता है, पर इसका वजन इससे बढ़ जाता है, यानी ये 73 ग्राम का है, जो नॉर्मल वॉच से लगभग 10 ग्राम एक्स्ट्रा है, तो हाथ में थोड़ा हैवी फील होता है। रेगुलर साइज के इसमें सिलिकॉन स्ट्रैप दी गई है, जिस जिसमें मेटलिक आपको बकल देखने को मिल जाएगा। राइट साइड में आपको एक रोटेटिंग क्राउन बटन मिल जाएगा और उसके नीचे इसको फिजिकल बटन मिल जाएगा, जिससे स्क्रीन को ऑन ऑफ करने तथा पावर को ऑन ऑफ करने में यूज करते हैं। और इन दोनों बटन्स के बीच में आपको माइक्रोफोन होल देखने को मिल जाएगा। इसके बैक साइड में हेल्थ एंड स्पोर्ट्स संबंधित सेंसर देखने को मिल जाते हैं, जो इसका चार्जिंग बेस भी है। लेफ्ट साइड में एक और ऑरेंज कलर का बटन देखने को मिल जाएगा, जो कस्टमाइज एक्शन बटन के रूप में हम इसको सेट कर सकते हैं, जैसे sports, heart rate, weather, stop watch, alarm और टॉर्च के रूप में हम इसको सेट कर सकते हैं। इसके ऊपर स्पीकर ग्रिल देखने को मिल जाता है। Silver dial colour in rectangle shape तथा फ्लैट डिस्प्ले के साथ 1.95 इंच का IPS TFT touch display इसमें देखने को मिल जाता है, जो अधिकतम 600 निट्स ब्राइटनेस तथा 320 into three eighty five pixels resolution provide करता है, ऐसा कंपनी दावा करती है। बेजल्स इसके नैरो हैं, बहुत कम है, जो देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव और बहुत ही लुभावन लगते हैं। इसका स्टेप रिमूवेबल तथा एडजस्टेबल है। आप black, blue, orange, white four different type के कलर स्टेप में स्मार्ट वॉच को ऑनलाइन वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक द्वारा परचेज कर सकते हैं। Mobile app M two wear से इस वॉच को कनेक्ट करने होते हैं, जो गूगल के प्ले स्टोर या एप्पल के ऐप स्टोर में मिल जाएगा, जिसको मोबाइल के ब्लूटूथ और जीपीएस को ऑन करके आवश्यक परमिशन को अलाउ कर इसको कनेक्ट करने होते हैं। रोटेटिंग क्राउन बटन द्वारा या स्मार्ट वॉच की स्क्रीन को लेफ्ट से राइट की तरफ स्वैप करने पर वॉच फेस चेंज कर सकते हैं तथा मोबाइल ऐप द्वारा कस्टमाइज गैलरी फोटो को वॉच फेस बना सकते हैं। स्क्रीन को ऊपर से नीचे स्वैप करने पर मैसेज नोटिफिकेशन मिल जाता है, जिसे मोबाइल ऐप द्वारा इनेबल किया गया होता है, तथा लेफ्ट से राइट की तरफ स्वैप करने पर साइड बार मिल जाता है, जिसमें रिसेंटली यूज किया गया menu icons, weather, QR code, time, date, days देखने को मिल जाता है। और इस साइड बार को अलग अलग स्टाइल में हम चेंज कर सकते हैं तथा इसे ऑफ भी कर सकते हैं स्मार्ट वॉच में मौजूद सेटिंग ऑप्शन द्वारा। स्क्रीन को नीचे से ऊपर स्वैप करने पर कोई कंट्रोल सेंटर मिल जाता है, जिसके ऊपर टॉप में करेंट स्टेटस देखने को मिल जाता है, जहां पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, स्मार्ट वॉच का मोड, मैसेज जिसे हमने रीड नहीं किया है और जो कॉल्स आते हैं जिसको हमने रिसीव या व्यू नहीं किया है वो ब्लिंकिंग करते हुए दिख जाएगा। टाइम बैटरी लेवल भी यहाँ दिख जाएगा। उसके नीचे बाय डिफ़ॉल्ट एट टाइप के फीचर्स दी गई है जिनको हम एडिट करके अपने चॉइस के फीचर को ऐड कर सकते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। सिक्स टाइप के मेनू स्टाइल व्यू इसमें देखने को मिल जाता है। Four place view, honeycomb view, nine place view, list slide view, Windows view और गियर बिल व्यू इसमें देखने को मिल जाएगा। इसके मेन मेनू व्यू में फीचर फंक्शंस की भरमार है, जिसमें dial, contacts, call log, message, sports, steps, sleep monitoring, sanitary reminder, heart rate, blood pressure, S P O two monitoring, Bluetooth camera, Bluetooth music, find my phone, water reminder, stop watch, calculator, जी हाँ इसमें कैलकुलेटर मिल जाएगा आपको, कैलेंडर, अलार्म और सेटिंग ऑप्शन मिल जाता है। और इसके सेटिंग में Bluetooth raise to wake, side bar और वाइब्रेशन को इनेबल और डिसेबल करने का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। और इसी मेन सेटिंग में आपको बटन सेटिंग भी दी गई है, जिस बटन सेटिंग द्वारा सायरन टू टाइप के रिंग टोन्स यहाँ देखने को मिल जाएगा। और भी कुछ फीचर्स हैं जिसे लेफ्ट हैंड साइड के बटन द्वारा हम कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसा कि हमने पहले बताया और आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा है। पासवर्ड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले तथा कुछ अन्य और सेटिंग्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। वापस मेन मेनू में आने पर आपको सेटिंग मेनू के नीचे menu style, about, brightness, Q R code, reset, voice assistant, zen mode तथा कुछ गेम्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे twenty forty eight, car race, galaxy war और डाइस यहाँ पे आपको प्ले करने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे राइज टू वेक भी आपको मिल जाएगा। वुमेन्स हेल्थ से रिलेटेड आपको यहाँ पे एक मेनू दिया गया है। हेल्थ एंड स्पोर्ट्स की बात करें तो हार्ट रेट की reading Amazfit T two smart watch से कंपेयर करने पर लगभग सही देखने को मिला। एस पी ओ टू की रीडिंग नाइन्टी एट परसेंट के कंपेयर में नाइन्टी सिक्स परसेंट मिला, जो कि गलत रीडिंग है। स्लीप मॉनिटरिंग की reading actual three hour twenty four minute के कंपेयर में nine hour fifty seven minute मिला, जो कि बिल्कुल गलत रीडिंग है, क्योंकि मैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर देर रात जब पार्टी सेलिब्रेट करने के बाद वन थर्टी ए एम में बेड पर गया और सुबह मैं फाइव टेन में जग गया था, तो इस दरमियान मेरा जो एक्चुअल स्लीपिंग टाइमिंग था वो लगभग साढ़े तीन घंटे का था, जो कि यहाँ नाइन आवर प्लस बता रहा है। तो ये पेबल का जो रीडिंग है वो गलत है। और फुट स्टेप की रीडिंग एक्चुअल जो हंड्रेड स्टेप मैंने काउंट किए थे वो हंड्रेड स्टेप के कंपेयर में टी रेक्स टू ने नाइन्टी सेवन बताया और पेबल ने वन हंड्रेड सिक्स बताया। तो ये four five percent reading false होता है, चाहे वो सैमसंग का वॉच हो या एप्पल का वॉच हो, तो इतना रीडिंग मायने नहीं रखता। तो ये रीडिंग सही मान सकते हैं। आपका क्या विचार है, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस वॉच को I P sixty seven rating दी गई है, जो इंटरनेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स कमीशन द्वारा इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस के उसके सॉलिड तथा लिक्विड प्रोटेक्शन लेवल के मेजरमेंट पर देती है, जो एक मानक मापदंड पर आधारित होता है, जिसके तहत डिवाइस को अधिकतम एक मीटर की गहराई में मैक्सिमम ट्वेंटी मिनट तक यूज किया जा सकता है। अर्थात ये वॉच थोड़े बहुत पानी तो झेल लेगा, लेकिन स्विमिंग के लिए सूटेबल नहीं माना जाएगा।
ये वाटर टेस्ट डेमो सिर्फ आपके साथ जानकारी शेयर करने के लिए है, कृपया आप इसे ट्राई ना करें और पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस तरह के वीडियो हम लाते रहते हैं। और यहाँ रिव्यू होने वाले हर एक स्मार्ट वॉच का वाटर डेमो टेस्ट होता है और कुछ स्मार्ट वॉच का मिलिट्री ग्रेडिंग टेस्ट भी होता है जिसे कंपनी इसके अनुकूल बनाकर देती है। दो मिनट से ज़्यादा टाइम हो चुका है, अब इसको बाहर निकाल कर चेक करेंगे कि ये सही कंडीशन में है कि नहीं। इसके लिए मेन मेनू में मौजूद अबाउट ऑप्शन को टैप करेंगे और स्मार्ट वॉच पर जो डिटेल्स दिखेगा उसको more than three second press and hold करके रखने पर स्पीकर का बीप साउंड सुनाई देगा, तो मान लेंगे कि स्पीकर सही वर्क कर रहा है। तो यहाँ पे बीप साउंड सुनाई दे रहा है तो स्पीकर ओके है। इसके अलावा जो बाकी के ट्वेल्व टेस्ट हैं उसे उसमें eight test already green signal में दिखा रहा है, यानी बारह में से आठ ऑलरेडी पास दिखा रहा है, मतलब वो ओके है, ऑटो टेस्ट है तो वो ओके है। और इसके बाकी के जो चार टेस्ट हैं उसको मैनुअली करना होगा, जिसको की फंक्शन द्वारा, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है, उसे ऑपरेट करके या उसे रोटेट करके उसे पुश करके हम उसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ देखिए सभी के सभी ग्रीन सिग्नल में आ गए, यानी ये सही वर्क कर रहा है। इसके अन्य फीचर जैसे Bluetooth camera shutter, music, find phone, voice assistant तथा कॉलिंग भी सही सही वर्क करता है, कहीं कोई इशू मुझे इसमें देखने को नहीं मिला।
Welcome to Jio. आपके नंबर पर जियो ट्रू फाइव जी सेवाएं सक्रिय है। अपने आगामी प्लान के बारे में जानने के लिए या उसको एक्टिवेट करने के लिए चार दबाएं। यदि आपने नए जियो।
Mobile app M to wear के फ़ोन बुक में जाकर कॉलिंग कॉन्टैक्ट्स को स्मार्ट वॉच में ऐड कर सकते हैं और इस मोबाइल ऐप को और बेटर करने की ज़रूरत है, क्योंकि अब तक जितने भी स्मार्ट वॉच के मोबाइल ऐप को हमने यूज किया है उसमें इसका एक्सपीरियंस मेरा काफ़ी घटिया रहा है और बेकार रहा है, क्योंकि इसमें कनेक्ट करने में, मोबाइल को पेयर करने में काफ़ी मशक्क़त करना होता है। ओवरऑल ये स्मार्ट वॉच उन लोगों के लिए है जो एप्पल अल्ट्रा वॉच के सस्ते विकल्प को तलाश रहे हैं, वो भी शो अप करने के लिए। ये उन लोगों के लिए नहीं है जो एक्यूरेट डेटा और लाइट वेट स्मार्ट वॉच को तलाश रहे हैं, क्योंकि इसका वजन भी ज़्यादा है और साइज भी थिन रिस्ट वालों के लिए नहीं है। बैटरी बैकअप भी कुछ खास नहीं है। तो इसके अन्य विकल्प के रूप में Fire Boltt Gladiator को देख सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियो वॉच कर सकते हैं और परचेजिंग लिंक भी दिया गया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक से सब्सक्राइब कीजिए और कुछ परचेज करना हो तो वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक का प्रयोग कीजिए ताकि चैनल को भी सपोर्ट हो जाए। और कुछ पूछना या कुछ सुझाव देना हो तो कॉमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।